Hello students of class 10th, आज मैं आपकी 1st flight का chapter 7 का 3rd part लेने वाली हूँ As you know, इसके 3 parts है chapter के Baker from Goa पहला part था जिसके summary मैं आपको इससे वीडियो में देख चुकी हूँ उससे पहले की वीडियो में और अब 2nd part कूर्ग वो मैं आपको पिछले वीडियो में दिया था उसके summary and now I am going to take 3rd part that is tea from Assam इसमें दोस्तों की कहानी है जो इन में से एक राजवीर है और एक प्राजोल है इसमें से प्राजोल जो है वो Assam करहने वाला है यह दोनों स्कूल में साथ साथ पढ़ते हैं और प्राजोल जो है राजवीर को कहता है कि आप वेकेशन में जो मेरे साथ चलो समर वैकेशन में तो वहां प्यासाम में आपको में गुमाऊंगा राजवीर जब बाहर की खुबसूरती हरयाली और ट्रेंक से जो पैनावर्मा व्यू में उसको बहुत लंबे चोड़े वे दूर दूर तक फैलेवे खेत और टी प्रेंटेशन के सीन दिखाई देते हैं उससे वह बहुत बहुत दा एक्साइट होता है राजवीर लुक्स एड़े सीनरी आउटसाइड और इस मेमराइजड बा इस ब्यूटी उसकी खुबसूरती में खो जाता है दूर दूर तक फैलेवे खेतों में टी प्रेंटेशन हुआ है और जहां तक निगाय जाती हैं वहां टी बुशिज ही दिखाई दे रही हैं अब यहां शुरुवात होती है कि चाय की खोज कैसे हुई शुरुवात कैसे हुई इसके बारे में टू लेजेंड साथ हैं Chinese legend says that when a few tea leaves accidentally fell into a boiling water which the emperor tasted and liked and tea making stunded मतलब एक Chinese emperor था बहुत पुरानी समय में जिसको गरम पानी पीने की आदत थी और वो एक बार जब उसके लिए पीने का पानी गरम किया जा रहा था तो उसमें कुछ पत्तियां चाई की बायचांस उसमें गिर गई तो उसके पानी को फ्लेवर भी मिला और कलर भी जब राजा ने वो पानी पिया तो उसे वो पानी बहुत पसंद आया और तब ही से वो यही चाय वाला पानी पीने लगा और चायना में यह tea plants जो हैं वो कि आखों को बहारी कर रही हैं जिसके वजह से उसके आखे जुक रही हैं और उसे नींदगा ऐसाज हो रहा है इसलिए अपनी meditation को continue करने के लिए उसने अपनी eyelids को काट के फेंक दिया और ऐसा कहते हैं कि जहां उसने अपनी eyelids को काट के फेंका था वहां पे टी के यही चाय के नींद उड़ जाती थी जैसे कि उस बुद्ध मॉंक की गिर गई उडगई थी चाइनीज टी लवर्स ऐसे कहते हैं कि सबसे पहले टी लवर्स चाइना में ही थे राजवीर टोल्ड पांजोल दैट टी वोस फ्रस्ट ड्रंक इन चाइना वर्ड लाइक चाय, चीनी, एंड यह सब चाइना वरेंजन के हैं, इच स्प्रेड टो योरोप दैन एशिया, पहले चाइना से चाय योरोप तक स्प्रेड हुई और उसके बाद एशिया में आई, अर्लियर टी वस ट्रंक मोर अ मेडिसन दैन एज बावरेज, पहले यह दवाई के तोर पे पी जाती थी बज प्रांजोल के जो फादर है, उनका भी अपना टी गार्डन है, जिसको वह देख भाल करते हैं, और जब वह दोनों फ्रेंड्स स्टेशन पर उतरते हैं, वह बहुत क्राउडड था और वहां से वह अपने एक टैक्सी लेकर के अपने घर के लिए चल देते हैं, ग्रुप्स जब वह उस प्रांजोल के फादर के गार्डन में पहुंसते हैं, तो वहां देखते हैं, जो टी प्लकर्स हैं, वह अपने पीट पे बास्केट्स लेकर के और एप्रेंस पहन करके ताजी-ताजी उगीवी पत्तियों को प्लक कर रहे हैं, इसा माना जाता है कि में से लेकर ज आपको बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा, प्लीज गो थुरू इट, आपको कोई डाउट है, आप कुछ पूछना चाहते हैं, तो प्लीज कमेंट सेक्शन में जरूर आईए